हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सबको? मेरा नमस्कार, मैं दिनेश कुमार आप सबका स्वागत करता हूं Online Study In Hindi चैनल पर। तो दोस्तों, आज वीडियो हम बात करने वाले हैं ALP टेक्नीशियन के सीबीटी फ़र्स्ट के रिवाइज रिजल्ट जो सबसे बड़ी Update निकल के सामने आई है उसी के बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए कंटिन्यू देखते रहिए। दोस्तों, रेलवे की पल पल की Update के लिए चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप चैनल पर अभी तक नए हैं तो फिर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास बने बेल आइकन बटन पर प्रेस प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर ले। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर तो अपना वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करना नहीं भूलें। ये दोस्तों जो न्यूज़ है ये आज के न्यूज़पेपर की है, जिसमें आपको बताया गया है कि सहायक लोको पायलट और तकनीकी पदों का रिवाइज परिणाम इसी सप्ताह के अंदर जारी होने वाला है। जैसा कि आप सबको पता है, चौंसठ हज़ार तीन सौ इकहत्तर पदों के लिए जारी है भर्ती प्रक्रिया। रेलवे में सहायक लोको पायलट एवं तकनीकी के लिए चौंसठ हज़ार तीन सौ बहत्तर पदों के लिए भर्ती के लिए प्रथम चरण कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट का रिवाइज रिजल्ट परिणाम अगले सप्ताह में घोषित किया जा सकता है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने इस परिणाम के लिए प्रस्तावित तिथि 20 दिसंबर से पूर्व घोषित करने की दे रखी है। माना जा रहा है कि रिवाइज परिणाम में अभ्यर्थियों की संख्या में बढ़ोतरी होने का अनुमान लगाया जा रहा है। तो दोस्तों, रेलवे भर्ती बोर्ड ने 9 अगस्त से 4 सितंबर तक प्रथम चरण सीबीटी बेस्ट का आयोजन अजमेर बोर्ड समेत देश भर के सभी 21 बोर्डों के अधीन किया था। बाद में बोर्ड ने 2 नवंबर को इस परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया गया था। अजमेर बोर्ड के अधीन कुल बत्तीस हज़ार तीन सौ इक्कीस अभ्यर्थियों को द्वितीय चरण कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए क्वालिफाई किया गया है, जबकि देश में करीब सात लाख अभ्यर्थियों को सेकंड स्टेज के टेस्ट के लिए सफल घोषित किया गया था। इस परिणाम के आने के बाद आरआरबी को अभ्यर्थियों की आपत्ति मिलना शुरू हो गई थी। विशेषकर फाइनल आंसर की के कुछ प्रश्नों के उत्तर अभ्यर्थियों को आपत्ति थी। अभ्यर्थियों के इस प्रश्न की आंसर की को इस रिवाइज करने की मांग की मांग की। इस पर रेलवे भर्ती बोर्ड ने 12 नवंबर को ऐलान कर दिया गया था कि पूर्व में घोषित परिणाम और आंसर की रिवाइज होंगे। बोर्ड द्वारा आंसर की और नई आंसर की के आधार पर परिणाम रिवाइज की प्रक्रिया चल रही है। आरआरबी द्वारा अब 20 दिसंबर से पूर्व इस परीक्षा का संशोधित परिणाम जारी करेगी। सेकंड स्टेट टेस्ट जनवरी में आरआरबी ने घोषणा कर दी कि इस भर्ती परीक्षा का द्वितीय चरण का कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जनवरी 2019 में 21 से 23 तक आयोजित किया जाएगा। पूर्व में यह टेस्ट 19 नवंबर, फिर इसके बाद 12 से 14 दिसंबर, इसके बाद 24 दिसंबर से शुरू होने वाला था, लेकिन अब यह टेस्ट 21 जनवरी से शुरू होने वाला है। तो दोस्तों, ये थी आज की Update. जैसे ही इसका रिवाइज रिजल्ट जारी होता है, सबसे पहले सूचना आपको मेरे चैनल के द्वारा दे दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, सबसे पहले आपको Update मिलती रहेगी। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए Update के साथ। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।